नमस्कार प्यारे साथियों, I hope कि आप सभी अच्छे होंगे, मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। एक ज़रूरी बात यह है कि ना आते हुए क्वेश्चनों को छोड़ करके आना सबसे बड़ा चुतियापा होगा, क्योंकि आप एसएससी का एग्ज़ाम दें या यूपीएससी का एग्ज़ाम दें, इसमें अधिकतर tukkebaji का ही खेल होता है। मान लो कोई व्यक्ति जो है वो 5 क्वेश्चन करता है, जिसमें से 3 तुक्के उसके सही हो जाते हैं और कोई 5 करके और 4 भी सही कर लेता है। तो ये पॉसिबिलिटी कैसे होगी और कैसे हम अधिक से अधिक क्वेश्चनों को ना आते हुए भी सही कर सकते हैं और सिलेक्शन पा सकते हैं, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसको देखना ज़रूर अंत तक। सबसे बढ़िया आइडिया है ये tukkebaji करने का, जिसमें से आपको 4 ऑप्शन दिए होते हैं, जैसे आपका ए बी सी डी, ये आपको 4 ऑप्शन दिए रहते हैं। इसमें से आप क्या करते हो अधिकतर लोग कि फर्स्ट, कभी फर्स्ट पे मार दिया, कभी सेकंड पे, कभी थर्ड पे, कभी किसी पे कुछ पे मार दिया। तो इस तरह से नहीं होता है, इसका एक सीक्वेंस होता है। अगर आप पहली बार ए में मारोगे, आप 20 क्वेश्चन अटेम्प्ट करते हो जो आपको नहीं आता है, तो आप इस तरह से मारोगे तो मान लो किसी में का बी सही रहेगा, आप मारते हुए में तो वो गलत हो जाएगा। अगर ये सीक्वेंस वाइज चारों अगर सही मारते हो तो 4 ऑप्शन में से कोई ना कोई आपका सही हो जाएगा। लेकिन यह भी मेथड सही नहीं है। क्यों नहीं सही है? क्योंकि आप अगर एक ऑप्शन को छोड़ करके चलते हो तो पॉसिबिलिटी अधिकतर रहती है बी की और सी की। तो आप या तो बी की मारो या तो सी की मारो। तो लगातार अगर 3-3 बी की मार रहे हो तो फिर सी की 3 बार लगातार मारो, जैसे 1 2 3, ये 3 आपके क्वेश्चंस हैं जिसमें से आप अगर बी अटेम्प्ट करते हो 3 बार तो आप 4 5 6 पे भी आप सी सी इस तरह से आप कर सकते हो। तो इस तरह से पॉसिबिलिटी ज़्यादा रहती है इसमें करेक्ट होने की। और एक बात और है कि अगर आप सोचो कि कोई व्यक्ति है जो मान लो 5 अटेम्प्ट करता है और जिसमें से उसको अगर किसी क्वेश्चन पे अगर 50% डाउट रहता है, जैसे ए है और बी है क्वेश्चंस है, अगर ए पर बी पर 50% का डाउट है तो इसको अटेम्प्ट कर सकता है। अगर 4 ऑप्शंस दिए हुए हैं ए बी सी डी, अगर आपको अगर 3 पे विश्वास है कि नहीं यही हो सकता है तो आप इन तीनों को अटेम्प्ट करोगे, बल्कि इसको नहीं करोगे। तो इस तरह से I hope understanding की आप समझ पा रहे होगे इस बात को। तो आप ये जैसे चार दिए हैं ऑप्शंस, तो आपको अगर सी और डी में 50% की पॉसिबिलिटी है कि नहीं, या तो सी हो सकता है या तो डी, तो आप इसी दो में से अटेम्प्ट करोगे, ना कि इन दोनों को लेकर के करोगे। उसी तरह से फिर आपको ऑप्शंस मिलते हैं, जैसे आपको क्वेश्चंस नहीं आ रहा है और आप ए बी सी डी में से कोई एक मारना चाहते हो तो चेक करोगे कि ए की पॉसिबिलिटी कितनी है और डी की पॉसिबिलिटी, मान लो इसकी 50% बना पा रहे हो, इसके 25% बना पा रहे हो, तो आप इन्हीं दोनों में से अटेम्प्ट करना। तो इस तरह से Tukkebaji करके भी आप ज़्यादा क्वेश्चन सही कर सकते हो। तो I hope कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो please subscribe this channel and press the bell icon. So thank you.